Welcome students, हम सॉइल डिग्रेडेशन का यूनिट पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने सॉइल प्रोफाइल और सॉइल कंपोजिशन पढ़ा। आज हम types of soils in India पढ़ेंगे। तो बहुत टाइप्स की सॉइल जो है यहाँ पे पाई जाती है और जो ख़ास कुछ टाइप्स हैं उनको हमने क्लासीफाई किया है depending upon the environmental conditions कि कौन सी एनवायरमेंटल कंडीशंस में एक सॉइल रही है और उसका मिनरल कंटेंट क्या है और उसमें कौन कौन से microbes, different types of micro organisms कौन कौन से उस, उसमें रहा करते हैं उस सॉइल में। उस बुनियाद पे हमने सॉइल को डिफरेंट टाइप्स में क्लासीफाई किया है। तो इसका जो पहला टाइप है that is the alluvial soil. Alluvial soil जो है ये मेजर प्रपोर्शन ऑफ सॉइल बना देती है। इंडिया में जो सॉइल है उसका एक सबसे बड़ा हिस्सा जो सॉइल का है वो है एलुवियल SOIL टाइप, और ये सबसे ज़्यादा ज़रखेज़ सॉइल जो है मानी जाती है एलुवियल सॉइल। और ये एक डिपोजिशनल टाइप ऑफ सॉइल होती है। डिपोजिशनल टाइप ऑफ सॉइल का मतलब ये हुआ कि जैसे हिमालयन रिवर्स हैं, जब ये बह के आते हैं, जब ये <clears throat> हिमालय से आते हैं तो ये अपने साथ में सैंड और सिल्ट लाते हैं और वही डिपॉजिट हो जाती है, और वो जब डिपॉजिट हो जाती है वही बनाती है इस तरह की सॉइल जिसको हम कह सकते हैं alluvial soil. The soil is bring sand and silt with water which forms the alluvial soil, यहाँ पे भी लिखा भी है। और डेल्टाज भी, डेल्टाज में भी इस तरीके की सॉइल पाई जाती है। अब डेल्टाज क्या है, जब एक रिवर आके बहुत सारी ट्राइब्यूटरीज में तकसीम हो जाता है, एक बड़ा एक रिवर छोटे छोटे शाखों में बढ़ जाता है प्लेन्स में, तो जो इन शाखों के दरमियान जो ज़मीन रहती है उसको डेल्टा कहा जाता है। ये एक बड़ा सा एक रिवर है, ये यहाँ पे एक शाख में, यहाँ पे दूसरे और यहाँ पे तीसरे शाख में तब्दील हुआ, और जो इनके दरमियान की ज़मीन है इसको डेल्टा कहा जाता है। इस डेल्टा में भी ये सैंड और सिल्ट जमा हो जाती है, जो इस दरिया ने अपने साथ में लाई थी सैंड और सिल्ट, ये जमा हो जाती है इस डेल्टा में। और इस डेल्टा में भी जो सॉइल आप पाते हैं that is alluvial type of the soil. अब इसकी दो टाइप्स हैं, बंगर एंड <clears throat> एक और टाइप है इसका khadar and bangar. Old alluvial soil is known as bangar, it is far away from river bed. जो रिवर्स हैं, रिवर से बहुत दूर ये पाई जाती है, इसको कहा जाता है बांगर। ये बहुत पुरानी एलुवियल सॉइल होती है। तो newly formed alluvial soil is known as khadar. जो नई नई बनी हुई एलुवियल सॉइल होती है उसको खादर कहा जाता है। It is found more close to the river beds, ये रिवर बेड्स के नज़दीक पाई जाती है। It is more fertile than bangar. ये खादर जो होती है ये कंटिन्यूसली रिप्लेस हो जाती है, इसीलिए ये बांगर से ज़्यादा फर्टाइल होती है। एलुवियल सॉइल्स में क्या क्या होता है? ये रिच होती हैं इन पोटाश, फॉस्फोरिक एसिड और लाइम, ये चीज़ें इसमें ज़्यादा होती हैं, पोटाश, फॉस्फोरिक एसिड और lime. Sugar cane, paddy, wheat, cereal crops etcetera can be mostly grown in alluvial soil. Alluvial soils में आप कौन कौन से फसल उगा सकते हैं? आप शुगर केन की खेती कर सकते हैं, पेडी, वीट और बहुत सारी जो भी पल्सेज हैं आपकी सीरियल क्रॉप्स, उनको भी वहाँ पे आप ग्रो कर सकते हैं। तो इसके बाद जो और टाइप्स हैं हमारी सॉइल्स की, वो हैं ब्लैक SOIL. ब्लैक SOIL को रिगोर SOIL भी कहा जाता है। इसमें कॉटन और शुगर कैन आप ग्रो कर सकते हैं, इसलिए इसको कॉटन SOIL ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। तो ब्लैक SOIL को आप पाते कहाँ हैं? इन डेक्कन प्लेटू। डेक्कन प्लेटू में आप इसको पाते हैं। अगेन ब्लैक SOIL को रिगर SOIL भी कहा जाता है, इसको कॉटन SOIL ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। ये डेक्कन प्लेटू में पाई जाती है। इसका कलर ब्लैक होता है, तभी इसको ब्लैक SOIL कहा जाता है। अब इसके बाद है रेड SOIL. रेड SOIL जो है इसमें बहुत ज़्यादा आयरन की जो इसमें कंसंट्रेशन होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, तभी ये दिखने में रेड लगती है। रेड या रेडिश ब्राउन इसका कलर होता है। It is formed by the erosion of metamorphic and igneous rocks. जो मेटामॉर्फिक और इग्नियस नाम की रॉक्स होती हैं आपके पास, वही जब इरोड करती हैं उन्हीं का इरोजन होता है और उससे बनती है रेड SOIL. तो made up of clay and soil, इसमें क्ले होता है, SOIL होती है, used for agriculture but needs continuous irrigation. इसको आप रेड SOIL को आप एग्रीकल्चर पर्पस खेती बाड़ी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप में कंटिन्यूस सप्लाई होनी चाहिए इसमें इरिगेशन की, पानी की। इसके बाद है laterite soil, also red in colour, ये भी रेड कलर में होती है, लेकिन इसका एसिडिक नेचर होता है, इसलिए इसमें कोई खेती आप नहीं कर सकते लेटराइट SOIL में। Formed by weathering of laterite rocks, laterite rocks की विदरिंग से बनती है ये। जब वो टूट जाती हैं लेटराइट रॉक्स, वहाँ से लेटराइट SOIL बन जाती है। ये एसिडिक इन नेचर होती है, लेकिन ये एक काम में आती है, इससे ब्रिक्स बना सकते हैं हम, इसे मैन्युफैक्चरिंग ब्रिक्स में हम यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद है एरिड और डेजर्ट SOIL, ये डेजर्ट एरियाज में पाई जाती है, ये एग्रीकल्चर के लिए इस्तेमाल हो सकती है, लेकिन इसमें भी हमने कंटिन्यूस इरिगेशन होनी चाहिए। इसके बाद माउंटेन्स में पाई जाने वाली SOIL, उसको माउंटेन SOIL कहा जाता है। उसमें ह्यूमस का कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। ह्यूमस ऑर्गेनिक मैटर होता है SOIL में। अब चूँकि माउंटेन में कंटिन्यूसली वहाँ पे जो फॉरेस्ट्स होंगे उनसे वहाँ पे पत्ते गिरेंगे और वो पत्ते इसी ज़मीन में गिरेंगे, तो इससे ऑर्गेनिक मैटर या ह्यूमस कंटेंट बढ़ जाएगा इस SOIL का। इसके बाद है alkaline soil और saline soil, high salt content होता है इसमें, इसमें बहुत ज़्यादा नमक की कंसंट्रेशन होती है, ये भी अनफिट फॉर एग्रीकल्चर होती है। इसके बाद है लास्ट टाइप SOIL की, दैट इज़ पीट। इसमें क्ले का कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है, इसको कल्टीवेशन में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ समर में इसकी कल्टीवेशन की जा सकती है।